एक ऐसा युद्ध जो महज 3 घंटे चला, लेकिन इसमें मुगलों को वो करारी शिकस्त झेलनी पड़ी कि कोहिनूर हीरा तक उनसे छिन गया और दिल्ली को भी बर्बाद करके रख दिया। पर्शियन सेना से उन्हें मुंह की खानी पड़ी और मुगलों के करीब 30,000 सैनिक मारे गए। हम बात कर रहे हैं करनाल युद्ध की। करनाल युद्ध महज 3 घंटे चला, जिसमें पर्शियन सम्राट ने मुगलों को पराजित कर इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करा लिया गया। सबसे पहले हम जान लेते हैं नादिर शाह और मोहम्मद शाह थे कौन। नादिर शाह या नादिर कुली का जन्म 1688 में पूर्वी ईरान के खुरासान में हुआ था। उनके पिता इमाम कुली तुर्कमान जाति का एक साधारण किसान था, जो भेड़ की खाल से कोट और टोपियों सिलकर अपना परिवार का पालन करता था। नादिर शाह को अपने आरंभिक जीवन के बड़े कष्ट झेलने पड़े, क्योंकि बचपन में ही उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। वहीं मोहम्मद शाह का जन्म 1702 में हुआ था। मोहम्मद शाह एक बड़े मुगल बादशाह थे। इन्हें मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से भी जाना जाता है। मोहम्मद शाह बड़े ही रंगीन तबके के थे। इन्हें नाच गाने का बड़ा शौक था। मुगल बादशाह मोहम्मद शाह और नादिर शाह के बीच करनाल का युद्ध 1739 ईस्वी में लड़ा गया। नादिर शाह के आक्रमण से भयभीत होकर मोहम्मद शाह ने 80,000 की सेना लेकर निजाम उल मुल्क, कमरुद्दीन और खान दौरा के साथ आक्रमणकारी का मुकाबला करने के लिए चल पड़े। यह युद्ध महज 3 घंटे तक चला। इसमें नादिर की सेना मुगलों के मुकाबले छोटी थी, पर अपने बारूदी अस्त्रों के कारण फारसी सेना जीत गई। उसके बाद नादिर की सेना ने कोहराम मचा दिया दिल्ली पे। कम से कम लाख लोगों को गाजर मूली की तरह काट डाला। वहां का दृश्य ऐसा था कि नाले से पानी की जगह सिर्फ खून बह रहा था। पत्तियों हरी की जगह लाल हो गई थी और मुगलों ने सुंदर बगीचे जो बनाए थे उसमें हिंदू और मुस्लिमों की लाश पड़ी हुई थी। बस हारने के बाद दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद शाह ने संभवत मार्च 1739 में दिल्ली पहुंचने पर यह अफवाह फैली कि नादिर शाह मारा गया। इससे दिल्ली में भगदड़ मच गई और फारसी सेना का कत्ल शुरू हो गया। नादिर को जब यह बात पता चली तो इसका बदला लेने के लिए दिल्ली पर आक्रमण कर दिया। उसने दिल्ली में भयानक खून खराबा किया और एक दिन में कई लाख लोगों को मौत के घाट उतार दिए। इसके अलावा उसने शाह से धनराशि भी लूट ली। मोहम्मद शाह ने सिंधु नदी के पश्चिमी की सारी भूमि भी नादिर शाह को दान में दे दी। हीरे जवाहरात का एक जखीरा भी उसे भेंट कर दिया गया, जिसमें कोहिनूर, दरियानूर और ताज मह नामक विख्यात हीरे शामिल थे।
जिसके बाद नादिर शाह ने मोहम्मद शाह को मुगल सम्राट घोषित कर दिया तथा खुतबा पढ़ने और सिक्के जारी करने का अधिकार पुनः लौटा दिया। 1761 को पानीपत की तीसरी जंग के साथ करनाल का युद्ध ने मुगल साम्राज्य के खात्मे में बहुत बड़ा किरदार निभाया। इस युद्ध के बाद भारत में अलग अलग राजनीतिक शक्तियों ने जन्म लिया, जैसे मराठा, सिख आदि। लेकिन कोई भी दोबारा मुगलों की तरह हिंदुस्तान में एक छत्र वैभव स्थापित नहीं कर पाए, जिससे अंग्रेजों द्वारा भारत को गुलाम बनाने में आसानी हुई। इसीलिए करनाल का युद्ध हिंदुस्तान के इतिहास में महत्वपूर्ण घटना के रूप में भी देखा जाता है।
SWADESH VAANI।